gravitation की दुनिया में ले चले। अब gravitation इलेक्ट्रोस्टैट जैसा होता है। सबसे पहले हम gravitation में क्या बात करते हैं? Newton's law of gravitation. Newton's law of gravitation क्या होता है? G M one M two बटा आर स्क्वायर। देखो जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है सेंट्रल होता है, कंजर्वेटिव होता है, लॉन्ग रेंज होता है, मेडिएटेड बाय ग्रेविटन होता है, इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है और मीडियम इंडिपेंडेंट होता है। हाँ या ना? हाँ या ना? सर सही है। हमेशा अट्रैक्टिव होता है, हमेशा अट्रैक्टिव होता है और मेडिएटेड बाय ग्रेविटॉन होता है, लिखा है यहां पे मेडिएटेड बाय ग्रेविटॉन होता है। ओके, यहां पर दो ऑब्जेक्ट है, मान लो M one M two mass का आर डिस्टेंस पे, दोनों एक दूसरे पर म्यूचुअल फोर्स सेम ही लगाते हैं, ठीक है, म्यूचुअल फोर्स सेम ही लगाते हैं। नेक्स्ट, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी होता है बेटा ग्रेविटेशनल फोर्स बटा मास। ग्रेविटेशनल फोर्स बटा मास को हम कहते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी। ये हमेशा इनवर्ड होता है, इसका यूनिट होता है न्यूटन पर केजी। हमेशा इनवर्ड क्यों होता है? क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स हमेशा अट्रैक्टिव होता है, इसलिए हमेशा ये इनवर्ड आता है। अब ये NEET का एक पूछा हुआ जोरदार सवाल है। क्या सवाल है, ध्यान से देखिए। Two object of equal mass placed at a certain distance from each other attracts with a force F. If one third mass of the one object transferred to the other object, then new force will be. अरे ये तो जेईई मेन 2023 का सवाल है, ये जेईई मेन का सवाल है, जेईई मेन का सवाल है ये, याद आ गया मुझे। देखो एम मास है और एम मास है आर डिस्टेंस पर, तो दोनों के बीच में फोर्स लग रहा है G M square by R square. अब उसने बोला यहां से, यहां से वन थर्ड मास अगर मैं निकाल लूं तो कितना बचेगा, टू थर्ड, तो ये हो जाएगा जी वन थर्ड निकाल लूंगा तो टू एम बाई थ्री बचेगा, और उसको इसमें दे दिया तो M plus M by three four M by three बचेगा, ये फोर एम बाई थ्री बचेगा बटा आर स्क्वायर। ये हो जाएगा बेटा आठ बटा नौ, eight G M square by nine R square, मतलब eight by nine times force change हो जाएगा, eight by nine times force change हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, बोलो भैया हाँ या ना, कितना फोर्स चेंज हो जाएगा, eight by nine times force change हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, two sphere of mass m and capital M situated in air, the gravitational force between them is F. If the space around the mass now filled with a liquid of a specific gravity 3, then gravitational force will become. अरे भाई स्पेसिफिक ग्रेविटी, रिलेटिव डेंसिटी, मीडियम पे ग्रेविटेशनल फोर्स डिपेंड नहीं करता। आंसर क्या हो जाएगा आपका, सेकंड। आंसर क्या हो जाएगा बेटा, सेकंड। क्लियर है? चलो आगे देखो, देखो दो स्फीयर जिसका मास m है, रेडियस r है, उन दोनों के बीच जो ग्रेविटेशनल फोर्स है अगर वो रेडियस पे पूछे तो याद रखिएगा।
F is equal to G M one M two divided by दोनों का सेंटर कितने डिस्टेंस पर है, टू आर का होल स्क्वायर होगा। सर क्लियर है? हाँ बहुत बढ़िया। अब ध्यान से देखो, मास को लिखोगे डेंसिटी इंटू रेडियस का क्यूब, तो रेडियस का क्यूब आएगा, ये मास इंटू डेंसिटी का क्यूब, रेडियस का क्यूब आएगा, तो सिक्स बटा आर स्क्वायर, तो प्रोपोर्शनल टू रेडियस का पावर फोर होगा। है क्या कहीं? अरे भाई गलत लिखा, पहला ऑप्शन यहां पे आएगा। पहला ऑप्शन क्यों आएगा बेटा? समझो समझो भाई, पहला ऑप्शन क्यों आएगा, पहला ऑप्शन क्यों आएगा? क्या है gravitational force between two object is purpose. अच्छा अच्छा ये तो कुछ और सवाल है, एक मिनट एक minute, sorry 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 sorry, ये कुछ और सवाल है रे, ये मैं दूसरा सवाल करा गया। Gravitational force between object is proportional to one upon R and not as one upon r square, where r is the distance between them and particle is in a circular path, then would its orbital speed is proportional to. ये तो कोई बात नहीं, मान लो एक ऑब्जेक्ट यहां पे अर्थ है जो रेस्ट में है और यहां से आर डिस्टेंस पर एक स्मॉल एम मास का सर्कुलर पाथ पे चल रहा है, तो इन दोनों को सर्कुलर पाथ, देखो इसको सर्कुलर पाथ पे चलाने के लिए ग्रेविटेशनल फोर्स ही तो लगेगा, तो ये ग्रेविटेशनल फोर्स ही सेंट्रीपिटल फोर्स का रोल प्ले करेगा। सेंट्रीपिटल फोर्स होता है M B square by R और ग्रेविटेशनल फोर्स होता है G M one M two बटा आर स्क्वायर, लेकिन कह रहा है कि बटा आर स्क्वायर नहीं, वन अपॉन आर ही होगा, वन अपॉन आर ही होगा, तो आर से आर कट जाएगा, मतलब orbital velocity does not depends upon radius, orbital velocity does not depends upon radius. Second answer हो जाएगा। आई एम सॉरी, मैं, अच्छा तुम बताओ, ठीक है मैंने गलत किया, कोई दिक्कत नहीं, मैंने गलत किया कोई दिक्कत नहीं, मैं कुछ और समझ गया था। तुम मुझे ये बताओ कि मैं क्या समझ के कर रहा था, अगर तुम बता दोगे ना मजा आ जाएगा भाई। मैं एक्चुअल में क्या समझ के कर रहा था फिर, मैं क्या समझ के कर रहा था? मैं समझ के कर रहा था कि दो स्फीयर को अगर कांटेक्ट में रख दें तो उनके बीच लगने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स उनके रेडियस पे कैसे डिपेंड करता है, ये वाला मैं समझ के कर रहा था। <laughs> ठीक है चलो ये आ गया ना, ये आ गया तो कमेंट बॉक्स में एक बार आग लगा दो, हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब देखो जी का वेरिएशन। सबसे पहली बात, अगर सरफेस से मैं ऊपर जाऊं तो भी जी घटता है और नीचे जाऊं तो भी जी घटता है, सही है। ऊपर जाने पे कैसे जी घटता है? तो ऊपर जाने पर जो जी घटता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू डिस्टेंस होता है, और नीचे घट जाने पर जो जी घटता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू सिर्फ डिस्टेंस आता है। देखो मैं यहां पे करके दिखाता हूं, मैं करके दिखाता हूं। देखो किसी भी एच हाइट पे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है वो सरफेस पे जी नॉट के टर्म्स में क्या आएगा? किसी भी एच हाइट पे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है वो होता है G H is equal to G naught R square बटा आर प्लस एच का होल स्क्वायर। ये है किसी भी एच हाइट पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू। ओके सर, ओके सर, अगर मैं इसको छोटे एच के लिए देखूं तो G H is equal to G naught one minus two H by R. ये तब लगेगा जब एच की वैल्यू बहुत छोटा है आर से, ये हमेशा लगता है। तो ये तुम्हारा असली फॉर्मूला है, एक्चुअल में ये हमेशा लगेगा, लेकिन इसको तब लगाओगे जब एच और आर क्या हो, कंपेरेबल हो, तब ये लगाओगे। अगर तुम्हारा एच बहुत छोटा है तो सॉल्व करने में दिक्कत होगी, तो ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं हम, G H is equal to G naught one minus two H by R. क्या लगाते हैं? G H is equal to G naught one minus two H by R, G H is equal to G naught one minus two H by R, ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं। क्लियर है ये बात, याद है? अच्छा, डी डिस्टेंस पर हम जब जाते हैं ना, तो G at D distance is equal to G naught small R बटा कैपिटल आर होता है। तो ये फॉर्मूला हमने नहीं पढ़ा था, पढ़ा है, देखो बताता हूं। अगर अर्थ के सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस पे मैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी देखूं, सेंटर से स्मॉल आर डिस्टेंस पे अगर मैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी देखूं, तो याद रखना G at distance R, G at distance R, सुनो, G at distance small R is equal to होता है G naught small R by capital R. Centre से आर डिस्टेंस पे acceleration due to gravity directly proportional to distance होता है। एग्जैक्टली सेंटर पर acceleration due to gravity zero होता है। हाँ या ना? हाँ या ना? बताओ, ये बताओ भाई, ये बताओ, एग्जैक्टली सेंटर पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होता है? जीरो होता है। आर डिस्टेंस पे acceleration due to gravity directly proportional to R होगा। लेकिन सर ये वाला फॉर्मूला कैसे लिखा है? वो सरफेस से डी डिस्टेंस पर जब लिखते हैं तो, तो टोटल रेडियस अगर आर है तो स्मॉल are को क्या लिख सकते हैं? कैपिटल आर माइनस डी। इसी स्मॉल are को हम लिखते हैं कैपिटल आर माइनस डी। तो ये कैपिटल आर माइनस डी जब लिखते हैं तो डी डेप्थ पे हो जाता है G naught capital R minus D बटा आर। इस आर को अंदर ले जाओगे तो G naught one minus D by R आता है। बोलो चमका, चमका सर, ये तो चमका। यहां से डेल्टा जी बाई जी निकालोगे तो डेप्थ पे डेल्टा जी बाई जी होता है माइनस डी बाई आर, और हाइट पर डेल्टा जी बाई जी होता है minus two H by R. ऊपर जाने पे भी घटता है, नीचे जाने पे भी घटता है। तो कई बार पूछते हैं कि बताओ डी और डेप्थ और हाइट में रिलेशन, ताकि दोनों जगह एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बराबर हो जाए, मतलब ये वाला और ये वाला टर्म बराबर हो जाए, इसको इसके बराबर रखो, आर से आर कटेगा, डी बराबर टू एच, डी बराबर क्या आएगा टू एच। अगर एच हाइट पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और डी डेप्थ पे acceleration due to gravity same है तो डी बराबर यहां पे क्या रिलेशन आएगा टू एच। क्लियर है क्या ये बात? रोटेशन की वजह से जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी घटता है वो होता है G is equal to G naught minus omega square R cos square theta. G is equal to G naught minus omega square R cos square theta. Equator पे जो रोटेशन की वजह से एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी घटता है वो 0.34 या 35% घटता है। अगर मैं रोटेशन को एग्जैक्टली, रोटेशन का टाइम पीरियड एग्जैक्टली चौरासी मिनट या 1.4 आवर कर दूं तो ये effective acceleration due to gravity क्या हो जाएगा? Effective acceleration due to gravity zero हो जाएगा।
ठीक है, मतलब मुझ मैं उसका एंगुलर स्पीड 17 गुना बढ़ा दूंगा, तो इसीलिए टाइम पीरियड 17 गुना कम हो जाएगा। 24 घंटे को 17 से डिवाइड करोगे तो ये 1.4 आवर आएगा। इक्वेटर पे ज्यादा होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की पोल पे? बेटा इक्वेटर की डिस्टेंस ज्यादा होती है, तो इक्वेटर पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कम और पोल पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ज्यादा होता है। क्लियर है ये बात? क्लियर है ये बात? अब यहां पर जेईई मेन 2023 का एक सवाल है, इसको कर लो अच्छे से, करो, मजा आ जाएगा एकदम, मजा आ जाएगा एकदम। क्या है सवाल? Acceleration due to earth gravity decreases as you go up और down from the earth surface. सही है कि गलत? सही एकदम। अगर अर्थ सरफेस से ऊपर जाता हूं तो भी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी घटता है, और अर्थ सरफेस से नीचे आता हूं तो भी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी घटता है। ये तो सही है। Acceleration due to gravity is same at height h and depth d from the surface of earth. नहीं, गलत है। टू एच बराबर डी होता है ना, मतलब डी बराबर टू एच होता है, तो ये गलत हो गया। मतलब स्टेटमेंट फर्स्ट इज इनकरेक्ट, नहीं, statement one is correct. Third answer आएगा क्या? थर्ड आंसर आएगा क्या भैया? थर्ड आंसर आएगा क्या? बहुत बढ़िया, जोरदार, शानदार, जबरदस्त। बताओ, ये 2014 का सवाल है। इलेक्ट्रिक फील्ड वर्सेस आर का ग्राफ पूछा है सॉलिड स्फीयर के लिए। Dependency of intensity of the gravitational field of earth with distance r. Intensity of gravitational field और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वास्तविकता में एक ही चीज होता है यार। वास्तविकता में क्या होता है? एक ही चीज होता है। तो बताइए कौन सा ग्राफ यहां पे सही होता हुआ दिखाई देगा? कौन सा ग्राफ यहां पे सही होता हुआ दिखाई देगा? तो सबसे पहली बात देखो, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी पॉजिटिव और निगेटिव ऑप्शन देना तो निगेटिव वाला चूज कर, ये दोनों गलत हो गया। दूसरी बात, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर और inversely proportional to R square, पहला सही होगा। ये भी पैराबोला, ये भी पैराबोला, छतरी थोड़ी ना बनाना है भैया। कई लोग जवाब दे रहे हैं थर्ड, अबे छतरी थोड़ी ना बनाना है सर। फर्स्ट क्यों नहीं? क्योंकि ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी पॉजिटिव तब लोगे, ये सही होता अगर सारे पॉजिटिव में होते या मॉड ई होता तो। अगर ई वेक्टर है तो मैंने बोला था कि हमेशा अट्रैक्टिव होता है, निगेटिव डायरेक्शन में होता है। हमेशा क्या होता है? अट्रैक्टिव होता है, निगेटिव डायरेक्शन में होता है। इसलिए आपका सही जवाब क्या आ जाएगा? फर्स्ट। क्लियर है भाई? हाँ। Next, if we move from pole to equator, कहां से कहां जा रहे हैं भाई? पोल से इक्वेटर जा रहे हैं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी घटेगा। If we move from pole to equator, the direction of acceleration due to gravity of earth always towards the center of earth without any variation. नहीं नहीं, सेंटर की तरफ होगा लेकिन वेरी करता है। At equator, direction of acceleration due to gravity towards the center of earth.
In the light of ever statement choose the correct statement. तो तुम्हारा रीजन सही है, ये गलत है। न्यूमेरिकल लाओ रे यार कोई। एआईपीएमटी 2010 और 2012 का सवाल है। जी और आर में ग्राफ पूछा है, तो जी और आर का ग्राफ तुम्हारा डी सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं अंदर में सेंटर से G directly proportional to R होता है और बाहर में G inversely proportional to R square होता है, तो डी सही होगा। कई बच्चे कहेंगे सर ये क्यों नहीं, क्योंकि ये पैराबोला बनाया है थोड़ा सा, ये स्ट्रेट लाइन होता है अर्थ के अंदर, अर्थ के बाहर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। क्या सही बात कर रहा हूं मैं? क्या सही बात कर रहा हूं मैं? नेक्स्ट देखिए, neet 2018 का सवाल है। If mass of the sun bear 10 times the smaller, अच्छा मास ऑफ सन को अगर 10 गुना कम कर दूं मैं, ठीक है कम कर देता हूं, mass of the sun bear 10 times the smaller and the universal gravitational constant bear 10 times larger, G की वैल्यू 10 गुना बढ़ा दिया। Which of the following is not correct? Rain drop ball will fall will faster. हाँ भाई, अगर तुम कैपिटल जी की वैल्यू बताओगे तो अर्थ के सरफेस पे जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है वो जी एम बटा आर स्क्वायर होता है क्या? अर्थ के सरफेस पर देखूंगा तो रेन ड्रॉप ऑब्वियस सी बात है फास्ट गिरेगा, क्यों? क्योंकि जी की वैल्यू बढ़ गई और अर्थ का मास होता है, यहाँ पे सन का मास तो होता नहीं है, तो ये तो सही है। Walking on the ground bit become more difficult, obvious सी बात है जी बढ़ेगा तो पैर उठाना मुश्किल होगा। Time period of simple pendulum of the earth would decrease, T is equal to 2 pi root under L by G, G बढ़ जाएगा तो टाइम पीरियड घटेगा। G on the earth will not change. ओ भाई ओ भाई ओ भाई, चौथा आंसर चला जाएगा, रॉन्ग पूछा है तो आंसर आपका कौन सा चला जाएगा? फोर्थ। आंसर आपका कौन सा चला जाएगा? फोर्थ। नेक्स्ट देखो, ये सवाल तुम्हारा मेन सवाल है, ऐसे बेटा neet में आते हैं, आराम से पढ़ो, कौन सा फॉर्मूला लगाएगा वो देखो। Imaginary a new planet having the same density as the earth but it's 3 times bigger than the earth in size. If the acceleration due to gravity on the earth surface is g, then acceleration due to gravity on that planet is. बताओ क्या होगा? देखते हैं कितने बच्चे इसको सही करते हैं, देखते हैं कितने बच्चे इसको सही करते हैं। आइए बताइए, चलिए कितने बच्चे इसको सही करते हैं। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है भाई जी एम बटा आर स्क्वायर। ओ भाई साहब मजाक नहीं कर रहा, जितने लोग लेक्चर देख रहे हैं ना बहुत क्रांतिकारी है। ऐसे ये जवाब दिए हमें, acceleration due to gravity inversely proportional to R square तब होगा जब मास को कांस्टेंट मानो, लेकिन यहां पे g इज इक्वल टू होता है फोर बाई एट या four by three pi G rho R, ये सारा टर्म कांस्टेंट है, एट बाई पाई जो भी होता है, तो g directly proportional to radius आ गया।
जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रेडियस आ गया। Acceleration due to gravity directly proportional to radius हो जाएगा। तीन गुना रेडियस बढ़ाएंगे तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तीन गुना बढ़ जाएगा। सी इज अ गलत जवाब, सी इज अ गलत जवाब, सी इज अ गलत जवाब। क्लियर है बेटा ये बात? चलिए ये करके दिखाइए। neet 2020 का सवाल है, क्या है? Body weight 72 newton on the earth surface, earth surface से वेट 72 न्यूटन है। What will be the gravitational force on it at a height equal to the half of the radius of earth? Height equal to the half of radius of earth. इसमें कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, असली वाला कि नकली वाला? बस इतना बता दो, क्योंकि एच हाइट पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वजह से वेट चेंज होगा। एच हाइट पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो जी नॉट आर स्क्वायर बटा आर प्लस एच का होल स्क्वायर। एक एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो G H is equal to G naught, G naught one minus two H by R. कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, असली की नकली, ये बता दो। तो देखो असली फॉर्मूला लगेगा। तो रीजन क्या है, क्योंकि हाइट रेडियस ऑफ अर्थ का आधा है तो अच्छा खासा हाइट हो गया, तो ये फॉर्मूला लगेगा। तो जी नॉट आर स्क्वायर बटा R plus R by two, three R by two, three R by two का होल स्क्वायर, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कटेगा नाइन बाई फोर, तो four by nine into G naught, और जी नॉट ही तो वेट डिसाइड करेगा, तो सेवेंटी टू है ये, तो अठारह दूना छत्तीस, नौ से कैंसिल होगा क्या? हाँ, नौ अठे बहत्तर, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस न्यूटन आंसर आएगा। कितना आंसर आ जाएगा? बत्तीस न्यूटन आंसर आ जाएगा। अच्छा, ये वाला फॉर्मूला कब लगाओगे? जब तुम्हारा रेडियस बत्तीस किलोमीटर, चौसठ किलोमीटर, एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर दिया हो तब लगाओगे। क्लियर है क्या ये बात? क्लियर है क्या ये बात? ये उसी तरीके से सॉल्व हो जाएगा, असली वाला ही फॉर्मूला यहाँ पे लग रहा होगा। क्लियर है ये बात? असली वाला फॉर्मूला ही लग रहा होगा। चलो ये देखो, ये बढ़िया सवाल है, neet 2017 का सवाल है। Acceleration due to gravity at the height 1 kilometer above the earth is the same as at the depth d below the surface, then relation between them is. कितना बढ़िया समझा यार कि डी बराबर होता है टू एच, एच दिया वन किलोमीटर, तो वन किलोमीटर रखोगे तो दो इंटू वन किलोमीटर बराबर डी दो किलोमीटर आएगा, मतलब आपका थर्ड करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाँ या ना? थर्ड करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? नहीं नहीं, फोर्थ कुछ बच्चे कह रहे हैं, नहीं नहीं नहीं, हमने आपको क्या बोला, डी बराबर टू एच और एच को वन किलोमीटर रखोगे तो डी बराबर क्या होगा, टू किलोमीटर, ठीक है ना। The mass of the sun were ten times, अभी तो किया यार, अभी तो किया हमने। Next is gravitational potential. Gravitational potential समझो, gravitational potential exactly electric potential जैसे ही वेरी करता है। जैसे मान लो मैं हॉलो स्फीयर की बात करूं तो हॉलो स्फीयर के सेंटर से लेकर सरफेस तक पोटेंशियल सेम होगा और उसकी वैल्यू होगी minus G M by small R, और बाहर में potential inversely proportional to R square होगा, मतलब sorry inversely proportional to R होगा, जी एम बाई, मतलब यहाँ पे रेडियस अगर आर है तो कैपिटल आर होगा, अंदर में हर जगह पोटेंशियल सेम होता है, बाहर में minus G M by small R होगा। अगर ग्राफ बनाओगे पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस का तो इस तरह का कुछ ग्राफ बनेगा। कैसा ग्राफ बनेगा? अंदर में कांस्टेंट, बाहर में रेक्टेंगुलर हाइपरबोलिक। लेकिन अगर सॉलिड स्फीयर का देखोगे तो अंदर में जो पोटेंशियल होता है वो होता है inside potential is equal to minus G M बटा two R cube into three R square minus R square, ये आर स्क्वायर आएगा। ये कैसे पता चलता है? तो ये याद रखने का एक बड़ा आसान सा तरीका है कि सेंटर पर जो पोटेंशियल होता है वो होता है two minus two G M by three R, नहीं three by two G M R, three G M by two R centre पे, और सरफेस पर जो पोटेंशियल होता है वो होता है minus G M by R. क्या आप जानते हैं ये बात? सेंटर पर जो पोटेंशियल, सरफेस पर जो पोटेंशियल होता है वो होता है minus G M by R, और सेंटर पे जो पोटेंशियल होता है minus three G M by two R. तो यहाँ पे पुट करोगे वेरीफाई हो जाएगा। अच्छा, पोटेंशियल वर्सेस डिस्टेंस का ग्राफ कैसा होगा? अगर निगेटिव में प्लॉट करोगे तो ये पैराबोला और फिर ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, क्या यही होगा? ये पैराबोला फिर ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, क्या यही होगा? क्लियर है क्या? हाँ, ये ग्राफ गलत बोल सकते हो अगर मैं साइन के साथ लूँ तो, अगर मैं मॉड भी लूँ तो ग्राफ सही है। क्या ये वाला ग्राफ आपको समझ में आया बेटा? ये वाला ग्राफ आपको समझ में आया? अब यहाँ पे सवाल ये जो किया है आज ही मैंने आपको बेसिक मैथ में करा दिया है। कैसे? बहुत सारे ऑब्जेक्ट दो केजी के इस इस डिस्टेंस पर रखे हुए हैं, तो बताइए ओरिजिन पे पोटेंशियल कितना होगा? क्या ये जीपी सीरीज का एप्लीकेशन है? अभी अभी मैंने बेसिक मैथ में ये कराया है। अब देखो, इतना याद रखना, अर्थ सरफेस से एच हाइट पे अगर किसी बॉडी को हम ले जाते हैं तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है M G H divided by one plus H by R. क्या होता है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का formula? M G H divided by one plus H by R. Change in potential energy का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है M G H divided by one plus H by R. Escape velocity का फॉर्मूला होता है root under two G M by R या root under two G R, small G के टर्म्स में है, स्मॉल डी के टर्म्स में आता है root under two G R, और अगर कैपिटल जी के टर्म्स में देखो तो two G M by R. Escape velocity की बात कर रहा हूं। Escape velocity does not depends upon the mass of the object and angle of projection. जिस ऑब्जेक्ट को हम प्रोजेक्ट करते हैं उसके मास पे डिपेंड नहीं करता है। अच्छा, डेंसिटी और रेडियस के टर्म्स में देखेंगे तो eight by three G rho pi R square होता है। मतलब escape velocity is directly proportional radius into root under density. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू बताइए कितनी आती है अर्थ के सरफेस से? अर्थ के सरफेस से एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू आती है 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, बिल्कुल सही है। दूसरी बात, ऑब्जेक्ट की एनर्जी मैं कितना कर दूं टोटल एनर्जी ताकि वो अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड से बाहर चला जाए? अर्थ के सरफेस से किसी भी ऑब्जेक्ट का टोटल एनर्जी कितना हो जाना चाहिए ताकि वो अर्थ के सरफेस से एस्केप कर जाए? जीरो। इसके पास अर्थ के सरफेस पे जितनी पोटेंशियल एनर्जी होता है minus G capital M small M by R, उतना ही काइनेटिक एनर्जी हम दे देते हैं क्या? हाँ, तो टोटल एनर्जी क्या हो जाएगा इसकी? जीरो। तभी तो अर्थ के सरफेस से एस्केप कर जाता है। तो ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है, ये सवाल भी आपसे पूछा जा सकता है। अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट को इस अर्थ के सरफेस से एस्केप कराना चाहता हूं तो उसकी वेलोसिटी कितनी, उसकी टोटल एनर्जी कितनी होनी चाहिए? उसकी टोटल एनर्जी होनी चाहिए टोटल तो जीरो। टोटल एनर्जी क्या होनी चाहिए? जीरो। अब एक बड़ा सा इंपॉर्टेंट सा कंसेप्ट बनता है कि अगर मैं गिवन वेलोसिटी एस्केप वेलोसिटी से कम रखूं, अगर मैं गिवन वेलोसिटी एस्केप वेलोसिटी से कम रखूं तो कितने हाइट तक जाएगा? हाइट बराबर होता है आर बटा आर बटा वीई का होल स्क्वायर बटा वीजी का होल स्क्वायर माइनस वन, ये हाइट होता है। अच्छा, अगर एस्केप वेलोसिटी से ज्यादा वेलोसिटी दूंगा तो, अगर एस्केप वेलोसिटी से ज्यादा गिवन वेलोसिटी दूंगा तो उसमें इंफिनिटी पे उसकी जो स्पीड होगी we infinity बराबर रूट अंडर वीजी का होल स्क्वायर माइनस वीई का होल स्क्वायर होगा। क्या ये क्लियर बात समझ में आता है? क्या ये क्लियर बात आपको समझ में आता है? दूसरी बात, दूसरी बात, सैटेलाइट की अगर मैं बात करूं जो सर्कुलर ऑर्बिट में घूमता है, उसका एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहता है, उस पर टॉर्क जीरो लग रहा होता है, मैकेनिकल एनर्जी उसका कंजर्व रहता है। Satellite on a circular path, मैं किसकी बात कर रहा हूं? सर्कुलर पाथ पे जो ऑब्जेक्ट चल रहा है, सैटेलाइट चल रहा है, उसकी बात कर रहा हूं। उसकी जो ऑर्बिटल वेलोसिटी होता है, क्या रूट टू टाइम्स ऑफ सेटल, जो ऑर्बिटल वेलोसिटी होता है वो एस्केप वेलोसिटी बटा रूट टू होता है क्या? हाँ, इसमें टू का फैक्टर हटा दो, यहां पे एस्केप वेलोसिटी के फॉर्मूले में टू का फैक्टर हटा दो, क्या वो सर्कुलर पाथ पे, सर्कुलर पाथ पे ऑर्बिटल वेलोसिटी आ जाएगी? हाँ भाई, इसलिए तो लिखा है देखो एस्केप बराबर root two into orbital, root two की वैल्यू 1.24 होता है। देखो सर्कुलर पाथ पे जो ऑब्जेक्ट चल रहा होता है उसकी जो काइनेटिक एनर्जी होती है उसका वैल्यू टोटल एनर्जी के बराबर होता है। हाँ या ना? हाँ sir. Potential energy two times of total energy के बराबर होता है। Total energy and potential energy बेटा निगेटिव रहता है, लेकिन काइनेटिक एनर्जी बेटा पॉजिटिव रहता है। काइनेटिक एनर्जी क्या रहता है? पॉजिटिव रहता है। अब ये neet 2019 का सवाल करो, बहुत आसान है। ये इलिप्टिकल पाथ की बात नहीं कर रहा मैं, सर्कुलर पाथ की बात कर रहा। तो सर्कुलर पाथ पे जब ऑब्जेक्ट चलता है, कोई भी सैटेलाइट चलता है, तो उसका ऑर्बिटल वेलोसिटी एस्केप में से रूट टू हटा दो, आंसर आ जाएगा। जब भी वो सर्कुलर पाथ पे चल रहा होता है तो उसकी kinetic energy and total energy का मैग्नीट्यूड सेम रहता है। ये आप इलेक्ट्रॉन के ऑर्बिटल पाथ से भी कंपेयर कर सकते हैं। अगर आप ग्राफ बनाएंगे तो एनर्जी काइनेटिक वाला ऊपर होगा, पोटेंशियल एनर्जी ये होगा, टोटल एनर्जी ये होगा, ये टोटल एनर्जी, ये पोटेंशियल एनर्जी और ये काइनेटिक एनर्जी। याद रखिएगा काइनेटिक एनर्जी का मैग्नीट्यूड टोटल एनर्जी के मैग्नीट्यूड के बराबर होता है और काइनेटिक एनर्जी बराबर पोटेंशियल एनर्जी का आधा होता है। सर तो टोटल एनर्जी का मैग्नीट्यूड भी पोटेंशियल एनर्जी का आधा होगा। हाँ ये सही है एकदम, ये सही है एकदम। कितने लोगों को ये बात एकदम चमक गया है बताओ, कितने लोगों को ये बात चमक गया है एकदम बता दो, ठीक है। अब neet 2019 का सवाल करो। Work done to raise the mass m from the surface of the earth to the height h, which is equal to the radius of earth. तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी तो वर्क के बराबर होगा, ये हो जाएगा mg, हाइट की वैल्यू r के बराबर है, प्लस वन प्लस h की value r by r, r से r कटेगा एक आएगा, तो आंसर आ जाएगा आपका m g r by two. NEET में कंसेक्यूटिवली ये वाले सवाल कई बार पूछे गए। Half m g r is your correct answer, half m g r is your correct answer. Clear है क्या ये बात, क्लियर है क्या ये बात? चलिए साहब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट कहाँ है सवाल, neet 2013 का सवाल है, सेम पैटर्न पे, सेम पैटर्न पे एग्जैक्टली। neet 2016 का सवाल है, पोटेंशियल एनर्जी दिया है, पोटेंशियल एनर्जी होता है minus G capital M small M बटा, अगर सरफेस हाइट दिया हो तो आर प्लस एच हो जाएगा, और जी की वैल्यू उसी हाइट पे होता है माइनस जी एम बटा आर प्लस एच का होल स्क्वायर, दोनों को डिवाइड कर दो आंसर आ जाएगा, बहुत आसान है। ये सवाल देखो, कुछ बात नहीं है, simple. Earth assume to be sphere of radius r, platform arrange at the height r from the surface of earth. Actual में सरफेस ऑफ अर्थ से एच हाइट बराबर आर के सरफेस से अगर किसी ऑब्जेक्ट को मैं फेंक रहा हूं तो बोला है कि इसकी एस्केप वेलोसिटी और सरफेस पर जो एस्केप वेलोसिटी उसको कंपेयर करो। कोई खास बात नहीं, यहाँ पे जो पोटेंशियल होगा उतनी काइनेटिक एनर्जी देंगे, kinetic energy half m v square, और यहाँ पे पोटेंशियल क्या होगा minus G capital M small M बटा two R, R R two R, तो हाफ से टू कटेगा, एम से एम कटेगा, तो एस्केप वेलोसिटी हो जाएगा minus G M by R, और सरफेस से एस्केप वेलोसिटी क्या होता है root under two G M by R. From the platform is F B, platform पे एफ बी है तो ये क्या है रूट टू गुना कम है, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका थर्ड, आंसर क्या आ जाएगा आपका थर्ड। नेक्स्ट देखिए बेटा, ये इजी है, कोई खास बात नहीं है। ये कर्नाटका neet 2013 का सवाल है, ये करो एक बार। मैं स्ट्रीम ऑफ करवाता हूं, नेक्स्ट क्लास स्टार्ट करेंगे हम 10 मिनट के ब्रेक के बाद। आगे छोटे छोटे चैप्टर बचे बेटा। देखो देखो आराम से खत्म हो जाएगा, घबराना मत, मुंह हाथ धो के वापस आ जाना, मुंह हाथ धो के वापस आ जाना, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है बेटा, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। थोड़ा सा gravitation का पार्ट, उसके बाद आपका सॉलिड छोटा चैप्टर है, फ्लूइड छोटा चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, इसमें विस्कोसिटी और सरफेस टेंशन से ही ज्यादा सवाल आते हैं। उसके बाद आपको thermal properties of matter, thermodynamics, H S और वेव हो जाएगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है, हो जाएगा। ये सेम पैटर्न पे सवाल है बेटा। ओ भाई रुक जा रुक जा रुक जा, इतनी तेज गति से कहां भाग रहा, भाग गए, सीधा खत्म ही हो गया, रुक जा। दस पेज और बचे यहाँ पर, दस पेज और बचे, ज्यादा नहीं बचे। केपलर्स लॉ मेन मेन बचा है, केपलर्स लॉ मेन मेन बचा है। तो देख लो भाई, केपलर्स लॉ क्या होता है। पहला लॉ क्या कहता है, पहला लॉ कहता है जिसको कहते हैं law of orbit. Law of orbit कहता है the planet moves in elliptical orbit with the sun at the one of the focus. और सन के एक फोकस के अबाउट, सन को एक फोकस पे रख के इलिप्टिकल ऑर्बिट में पार्टिकल चलता है। कहां चलता है? इलिप्टिकल ऑर्बिट में पार्टिकल चलता है। मिनिमम डिस्टेंस ये हो गया, मैक्सिमम डिस्टेंस ये हो गया। मैक्सिमम बटा मिनिमम डिस्टेंस का रेशियो होता है one plus E divided by one minus E into A, A cut जाएगा, जहां पे ए है इसका सेमी मेजर एक्सिस। जब ये मिनिमम डिस्टेंस पे होता है तो स्पीड मैक्सिमम होता है, मैक्सिमम डिस्टेंस पे होता है तो इसका स्पीड क्या होता है, मिनिमम होता है, ठीक है। लॉ ऑफ एरिया क्या कहता है? लॉ ऑफ एरिया कहता है कि एरियल वेलोसिटी आपका कांस्टेंट रहेगा तो आरबी का प्रोडक्ट कांस्टेंट रहेगा, एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट आ जाएगा। थर्ड लॉ कहता है T square is proportional to R cube. Third law क्या कहता है? T square is proportional to R cube. Clear है भाई? T square is proportional to R cube. Clear? अब इस पे सवाल कैसे कैसे आएंगे? The period of revolution of the planet is A around the sun is eight times that B. Then distance of A from the sun how many times the greater than distance of B? करो सॉल्व। ये यहां पे कहीं और का ऑप्शन चिपका दिया है, हो सकता है ऑप्शन मैच ना करे, लेकिन सवाल समझ के करो। इस पर सवाल बहुत पूछे जाते हैं। T square is proportional to R cube. सवाल देखो, period of revolution of the planet A around the sun is eight times that of B. तो ए का जो रिवोल्यूशन है एट टाइम्स है बी के, पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन, ठीक है। तो टी ए बटा T B is equal to R A बटा आर बी का power T square is equal to R cube, यही तो आता है। हाँ सर। अब T A eight times of T B है तो एट टाइम्स ऑफ टी बी रख दोगे, ये इससे कट जाएगा। एट का स्क्वायर क्या होगा, सिक्सटीन, एट का स्क्वायर सिक्सटीन और पावर वन बाई थ्री। तो R A by R B is equal to आएगा एट का पावर टू बाई थ्री, एट का पावर वन बाई थ्री टू होता है, टू का स्क्वायर फोर, फोर टाइम्स होगा।
पहला आंसर आएगा आपका। आपका भी पहला आया है क्या? आपका भी पहला आया है क्या? ठीक है बेटा। यहां पर काइनेटिक एनर्जी सबसे ज्यादा कहां पे होता है? तो काइनेटिक एनर्जी जब सबसे पास होता है ना पार्टिकल, वहां पे स्पीड ज्यादा होता है, काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगा। तो ए पर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम, जैसे से आगे जाएगा काइनेटिक एनर्जी घटेगी। तो ए पर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम और सी पे काइनेटिक एनर्जी मिनिमम। क्या दूसरा जवाब होगा? बताओ भाई, क्या दूसरा जवाब होगा? हाँ सर, बहुत इजी है ये तो। नेक्स्ट देखो भाई, ये neet 2015 का सवाल है। इसमें आपसे पूछा है कि केपलर्स कांस्टेंट और कैपिटल जी के टर्म्स में क्या रिलेशन होगा। कुछ मत करो, पूरा ड्राइव करो। कैसे? देखो मैं जो कहता हूं, अगर मान लो अर्थ का मास m है और स्मॉल m का प्लेनेट घूम रहा है ऑर्बिटल स्पीड में, तो इसको घूमने के लिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स होगा वो m ओमेगा स्क्वायर r भी लिख सकते हैं क्या? लिख सकते हो। M omega square r is equal to क्या होगा? G capital M small m बटा आर स्क्वायर। यहां पे आर से आर स्क्वायर कटोगे तो ये आर आएगा, एकदम सही है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, गलत लिख दिया। एम ओमेगा स्क्वायर आर ये आएगा। तो अब यहां से आर को इधर ले जाओगे तो omega square r cube is equal to G capital M आ रहा होगा, क्योंकि आर यहां चला गया तो आर क्यूब, स्मॉल एम से स्मॉल एम कटेगा, जी कैपिटल एम, ठीक है। और ओमेगा को आप लिख सकते हो बेटा टू पाई बाई टी, तो ये होगा फोर पाई स्क्वायर बटा टी स्क्वायर, इसको इधर ले जाओ, r cube is equal to G M बटा टी स्क्वायर। जी एम को नीचे रखोगे तो T square is equal to आएगा फोर पाई स्क्वायर बटा G M into r cube, मतलब फोर पाई स्क्वायर बटा जी एम के के प्लस कांस्टेंट आ गया, क्योंकि हम कहते हैं T square is equal to K R cube, और यहां पे एग्जैक्टली रिलेशन मैंने ड्राइव कर दिया कि T square is equal to four pi बटा जी एम। देखो ना, फोर पाई स्क्वायर जी एम था तो फोर पाई स्क्वायर बटा जी एम आर क्यू, तो फोर पाई स्क्वायर बटा जी एम आ जाएगा। बोलो कौन सा आंसर मैच कर रहा? अरे ये पाई स्क्वायर आएगा, पी नहीं है। बताओ भाई के की वैल्यू क्या लिखोगे? के की वैल्यू लिखोगे फोर पाई स्क्वायर बटा जी एम, मतलब फोर पाई स्क्वायर बराबर के जी एम, के जी एम बड़ा four pi square. Fourth answer आ रहा भाई, फोर्थ आंसर आ रहा भाई। चलो नेक्स्ट देखो, ये उड़ीसा neet 2019 का सवाल है। Directly T square is proportional to R cube से सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है बेटा? तो ये बहुत आसान होता है। अच्छा मान लो कोई एक सैटेलाइट आर वन रेडियस के सर्कुलर पाथ में घूम रहा है, उसको अगर आर टू रेडियस के सर्कुलर पाथ में शिफ्ट करना चाहते हो तो चेंज इन टोटल एनर्जी, इतना आपको एनर्जी देना पड़ेगा। मतलब total energy final minus total energy initial. और याद रखिएगा टोटल एनर्जी जो होता है वो पोटेंशियल एनर्जी का आधा आता है, मतलब नीचे टू का फैक्टर होगा, ठीक है। तो एक सैटेलाइट अगर आर वन रेडियस में घूम रहा है, उसको आर टू रेडियस में शिफ्ट करने के लिए टोटल एनर्जी का डिफरेंस आप एनर्जी देते हैं उसको। क्लियर है? अब यहाँ पे सैटेलाइट के छोटे छोटे सवाल है, चलो मैं ये करा दूंगा थोड़ा सा, ये फिर।